कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और क्या हाल चल रहे हैं crypto के, bitcoin के बात करेंगे और क्या अपडेट्स चल रही है मार्केट में वो भी कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। आज हो चुकी है 25 अक्टूबर, तकरीबन तकरीबन छः दिन रह चुके हैं अक्टूबर मंथ एंड होने में, और उससे पहले ही गेम हो गया। अभी छः दिन रहते हैं। थर्टी फोर थाउजेंड डॉलर पे bitcoin चल रहा है और पैंतीस हज़ार दो सौ अस्सी के कल जो हाई लगाए थे उसके बाद bitcoin और ऊपर नहीं गया है। तो चौंतीस हज़ार पे भी लेवल चल रहा है, ठीक है। थोड़ा अगर हम डेली टाइम फ्रेम में चलें तो पिछले कुछ दिनों से अगर आप यहाँ पे देखोगे, ये जितनी ग्रीन कैंडल आप देख रहे हो, पिछले अगर हम 10-12 दिन की बात कर लें तो लगातार मार्केट अच्छा ग्रो हुआ है। सीधा सीधा चौबीस हज़ार नौ सौ से रेंगते रेंगते छब्बीस हज़ार तक आए और छब्बीस हज़ार से सीधा हम आ चुके हैं थर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर पे। तकरीबन तकरीबन अब अगर हम चौबीस हज़ार से भी देखें तो ग्यारह हज़ार डॉलर bitcoin का प्राइस बढ़ गया है, है ना। ग्यारह हज़ार डॉलर bitcoin का प्राइस बढ़ा है और आज की डेट में तीस लाख रुपए का ऑलमोस्ट हाई लगा दिया bitcoin ने। क्यों? क्योंकि थर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर के हाई लगाए हैं, ठीक है, तीस लाख के आसपास ही हो गया नंबर। अभी जो है अट्ठाईस लाख से ऊपर चल रहा है bitcoin. एक bitcoin की कीमत आज की डेट में अट्ठाईस लाख पहुंच चुकी है, जो इकतीस हज़ार पे टिका हुआ था, इकतीस हज़ार से नीचे चल रहा था। अब क्या हो रहा है, bitcoin का प्राइस महंगा हो रहा है। तो ये बहुत अच्छी बात है। सबसे पहली चीज़, आज अगर आप देखो पिछले कुछ दिनों से अच्छा चला मार्केट, तो थोड़ा सा लेवल नीचे आ सकता है। थर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर के लेवल bitcoin दिखा सकता है, thirty three thousand five hundred, seven hundred, है ना। ये जो दो सौ, चार सौ, पाँच सौ डॉलर के पंप डंप रहते हैं, ये लिक्विडेशन गेम रहते हैं। और bitcoin क्या करेगा, जो जो लॉन्ग्स की पोजीशन प्रॉफिट में चल रही हैं, है ना, और जो लॉन्ग्स की लग रही हैं अब यहाँ पे, उनका एक तरह से सफाई करना है थोड़ा, ठीक है। और जिनको प्रॉफिट मिल रहा है वो बुक नहीं कर रहे तो उनका भी वापस लेना है। ये मार्केट का भी एक सिनेरियो हमको देखने को मिल सकता है। तो लगातार कोई मार्केट ऊपर नहीं जाता है। ऑलरेडी पैंतीस हज़ार लगा दिया। अगर दो तीन दिन कुछ भी नहीं होता, अगर दो तीन दिन अगर मैं चार्ट की थोड़ा देख लूँ, अगले दो तीन दिन आज से लेके अगले दो तीन दिन ऐसे भी चल जाती है मार्केट, तो हो सकता है जो उसके बाद दो तीन दिन बचेंगे लास्ट एंड फाइनल, उसके बाद हो सकता है और बड़ा पंप आ जाए। लेकिन डिपेंड करेगा सिनेरियोज के ऊपर, क्या सिनेरियो बनते हैं वो हम आपके साथ Discuss करते रहेंगे।
तो अभी थर्टी फोर थाउज़ेंड डॉलर पे है और हल्का सा रेड में है, ठीक है, bitcoin. सबसे पहले हम बात करेंगे जो अक्टूबर मंथ के लिए हमने Coins Discuss किए थे, उसके अंदर हमने पॉलीमैश यानी पॉली एक्स को भी रखा था और बड़ा ही ज़बरदस्त पंप आया इस अक्टूबर मंथ में इस Coin के अंदर। 0.29 पे लेवल आ चुके हैं, 0.3 का हाई लगा दिया और हमने जो Discuss किया था जब प्राइस था इसका 0.1 डॉलर, 0.1 से 0.3 आ चुका है ऑलमोस्ट। अब आप खुद इमेजिन कर लो कितना बड़ा पंप है। 57% तो एक दिन में। आज का टॉप गेनर है पॉलीमैश, लेकिन पिछले सात दिन की मैं बात कर लूँ तो 137% और एक महीने की अगर बात कर लें अक्टूबर मंथ के अंदर ये तकरीबन तकरीबन 160% का प्रॉफिट दे चुका है। तो जिन लोगों ने वीडियो मिस नहीं किया, वीडियो को वॉच किया, एक एंट्री बनाई रिसर्च करके, क्योंकि मैं ये फिर भी नहीं कहूँगा कि आप आंख बंद करके इन्वेस्टमेंट करो, कभी भी नहीं, रिसर्च कीजिए, ठीक है। जो सिनेरियोज हमको दिखते हैं हम वही Discuss करते हैं अपनी रिसर्च के साथ, ठीक है। लेकिन हाँ, 160% का जंप ज़रूर लगाया पॉली एक्स ने। 160% जिन लोगों ने एंट्री बनाई उनको 160% मिल गया इस अक्टूबर मंथ की में सिर्फ पॉलीमैश से। और इतना ही नहीं, मीना के बारे में भी हमने दो अगस्त में Discuss किया था जब ये लो लेवल पे चल रहा था 0.39 के अराउंड, 0.37 के अराउंड। लेकिन कल जो इसने किया है वो बहुत बड़ा पंप किया है, 123% का पंप किया है इसने, ठीक है। अभी 0.71 पे लेवल आ गए, 0.96 का हाई लगा के आया। वन डॉलर को ये भी नहीं छू पाया, लेकिन बहुत बड़ा और ह्यूज पंप एक, एक दिन के अंदर 130% के आसपास लगभग मीना का कल कल के अंदर। नेक्स्ट अपडेट है Binance की तरफ से। अभी रिसेंटली एक एग्जीक्यूटिव गए थे, लेकिन अभी दो एग्जीक्यूटिव और जा चुके हैं, मतलब एम्प्लॉयज़, एग्जीक्यूटिव्स जो भी कह लीजिए, चाहे Binance खुद निकाल रहे हैं या खुद निकल रहे हैं, ये अच्छा सिग्नल नहीं है Binance के लिए। और Binance loses two more top executives in UK and France, है ना। Global regulatory pressure on the world largest exchange continue to take its toll. No doubt Binance का पिछले कुछ महीने से बहुत बैड टाइम चल रहा है। BUSD ख़त्म हो गया है ना, बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ और साथ के साथ ट्रेडिंग वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा गिरा है और उसके साथ साथ ये भी सीन नज़ारे देखने को मिल रहे हैं। नो डाउट Binance प्रॉब्लम में है, लेकिन आ, रिकवर भी कर सकता है अगर चाहे तो, ठीक है। टाइम लग जाता है लेकिन रिकवर हो जाए तो अच्छी बात है, क्योंकि नंबर वन एक्सचेंज है, इसको अगर ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ तो फिर मार्केट भी बैडली इम्पैक्ट हो सकता है। नेक्स्ट अपडेट है bitcoin को लेके। Galaxy predict 74% bitcoin price increase first year after ETF launch, यानी ETF लॉन्च के बाद जो फर्स्ट ईयर रहेगा, जो पहला ईयर रहेगा, मतलब Galaxy predict 74 percent bitcoin price increase, मतलब bitcoin का प्राइस 74 परसेंट इंक्रीज हो जाएगा और bitcoin to over 59,000 dollar and that does not factor in second order effect. ये हमने बात की थी कि बयालीस से छप्पन हज़ार डॉलर पहुंच जाएगा, ठीक है, लेकिन ईटीएफ को अप्रूवल इस साल मिलेगा या अगले साल मिलेगा ये भी देखना बहुत ज़रूरी है। लेकिन हाँ, चालीस हज़ार के दर्शन bitcoin इसी साल हमको करा सकता है, चाहे इस मंथ कराए चाहे नवंबर में कराए। दिसंबर में कोई चांसेस नहीं है कि bitcoin Pump करे, दिसंबर में मार्केट साइडवेज में रह सकती है, ठीक है, क्योंकि लास्ट मंथ है और ये मंथ है या नवंबर मंथ है। तो ब्लैक रॉक bitcoin ईटीएफ को अप्रूवल तो नहीं मिला, लेकिन ब्लैक रॉक का यहाँ पे कुछ अपडेट ज़रूर है। Black Rock spot bitcoin ETF relisted on DTCC. तो डीटीसीसी का अपडेट आया था कल और इसी वजह से कयास ही लग रहा है कि मार्केट इसी वजह से पंप हुआ है। आप कह सकते हो मार्केट के अंदर ना कुछ न्यूज़ बस, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इतनी बड़ी न्यूज़ है, क्योंकि जो अप्रूवल मिलेगा ना वो ही सबसे बड़ी न्यूज़ होगी, ठीक है। डीटीसीसी में लिस्ट हो गया है, bitcoin is move moving, ठीक है। आप कनेक्शन जोड़ के देख सकते हो, सबकी अपनी अपनी चॉइस है, नज़रिया है, ठीक है। लेकिन bitcoin का चार्ट ही बता रहा था, bitcoin का मूवमेंट पहले से ही बता रहा था कि वो 35 तक जाने वाला है और 35 तक हो आया और कल हमने देख लिया, ये हमने पहले ही Discuss कर लिया था, ठीक है। तो एक अपडेट आ जाना, उसके बाद 35 पहुंच जाना इतना इजी नहीं है, मार्केट इतना वो भी नहीं है, सीधा भी नहीं है कि आपको बस लो जी अब मैं पंप हो रहा हूँ और आप प्रॉफिट बुक कर लो, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो सिनेरियो पहले ही दिख रहे थे bitcoin के। नेक्स्ट हम बात करेंगे टीआरबी के बारे में। अभी चल रहा है 24% फिर से ऊपर, गेनर लिस्ट की डेली जो है शोभा बढ़ा रहा है ये Coin और लेवल आ चुके हैं 109 डॉलर पे, 110 डॉलर को टच करने ही वाला है, बिल्कुल आपके सामने है यहाँ पे 110 डॉलर, यानी अगर मैं इंडियन रुपीस में प्राइस कन्वर्ट करूँ, ये वही Coin है जो हमने दो दिन पहले Discuss किया था कि चार सौ रुपये का Coin सात हज़ार क्रॉस कर गया था दो दिन पहले, है ना। अभी यही चार सौ रुपये का Coin नौ हज़ार एक सौ उन्नीस पे चल रहा है। जी हाँ, तकरीबन तकरीबन इक्यानवे सौ रुपये को क्रॉस कर चुका है और दस हज़ार के करीब बढ़ बढ़ रहा है ये, ठीक है। इसका ऑल टाइम हाई अगर मैं देखूँ, थोड़ा मंथली चार्ट पे चलते हैं, जिस तरह से ये मूव कर रहा है, इसका ऑल टाइम हाई है वन सिक्सटी फोर डॉलर का, एक सौ दस डॉलर के करीब ये पहुंच चुका है। यही हाल रहे तो भैया नया ऑल टाइम हाई भी लगा देगा, ठीक है। मतलब चार सौ रुपये का Coin नौ हज़ार को भी क्रॉस कर गया आज। ये है crypto market की पावर। नेक्स्ट हम बात करेंगे chainlink के बारे में। ग्यारह डॉलर को भी क्रॉस कर चुका है, अभी अपने नए हाई के ऊपर चल रहा है। और हमने Discuss किया था कि पंद्रह से बीस डॉलर आपको जल्दी दिखा सकता है chainlink, है ना। इस मंथ दिखा दे या अगले मंथ दिखा दे, यहाँ तक लेवल जा सकते हैं, यानी फिफ्टीन टू ट्वेंटी डॉलर की बात है। और पिछले अगर मैं बात कर लूँ, यहाँ पे अगर आप ये दो महीने का चार्ट देखोगे तो कहाँ से कहाँ तक आ गया है। लो था फाइव डॉलर से, फाइव डॉलर से ऑलमोस्ट ग्यारह पे आ चुका है, डबल तो हो ही चुका है, है ना। और वेल्स के बड़े मूवमेंट भी हो रहे हैं, अच्छा खासा मूवमेंट नाइन डॉलर से नाइन पॉइंट सिक्स डॉलर से फिर से eleven point sixty four dollar तक लेवल आ चुका है। तो क्या वेल्स के मूवमेंट हो रहे हैं, बारह परसेंट अभी ग्रीन में चल रहा है। तो बिल्कुल अभी अभी एक मूवमेंट हुआ है। कितने chainlink हैं, six lakh seventy two thousand है, सेवन पॉइंट सिक्स मिलियन डॉलर के, और ये ट्रांसफ़र हुए हैं from unknown wallet to Binance. ये सिर्फ एक ट्रांजैक्शन है अभी का, लेकिन जब वेल्स मोर्चा संभाल लें, किसी अच्छे ऑल्ट Coin ऑल्ट Coin को पकड़ लें, बड़े ऑल्ट Coin को पकड़ लें, तो अच्छा पंप करके छोड़ते हैं, ठीक है। तो अभी और भी पंप हो सकता है chainlink, अगर bitcoin चालीस हज़ार क्रॉस करता है, चालीस हज़ार तक जाता है, तो chainlink में हम और भी जंप आने वाले टाइम में देख पाएंगे। नेक्स्ट अपडेट है Dogecoin को लेके। Dogecoin Shiba Inu में अभी बड़े मूवमेंट नहीं है, लेकिन Dogecoin भी अगर आप देखोगे three hundred and fifty million Dogecoin का मूवमेंट हुआ है। ट्वेंटी थ्री मिलियन डॉलर के हैं ये Dogecoin, और ये ट्रांसफ़र हुए हैं from unknown wallet to Robinhood. तो रॉबिनहुड इन्वॉल्व है, रॉबिनहुड ने एक तरह से आप यूँ समझ लीजिए काफ़ी ज़्यादा शिबा इनु भी परचेज कर रखे हैं bitcoin. रॉबिनहुड ने पूरी बड़ी तैयारी कर रखी है बुलरन की, है ना। और ऐसे में तीन सौ पचास मिलियन Dogecoin गए हैं अननोन वॉलेट से, कहाँ पे, रॉबिनहुड के ऊपर। नेक्स्ट अपडेट आ रही है गेट आयो की तरफ से Ariva वर्ल्ड यानी Ariva Coin को लेके। We are thrilled to announce our new partnership with Ariva World, the one stop destination for all travel need. एक ट्रैवल टूरिज्म से जुड़ा हुआ Coin आप बोल सकते हो Ariva को। And it makes a significant stride toward integrating digital currency within global tourism and travel networks. तो यहाँ पे अगर आप देखोगे गेट पे और Ariva वर्ल्ड, एक तरह से पेमेंट को लेके ये अनाउंसमेंट पार्टनरशिप हुआ है कि ये Ariva से आप पेमेंट कर पाओगे गेट पे के ज़रिए। और लास्ट एंड फाइनल अपडेट है यूनिस्वैप को लेके। यूनिस्वैप फाउंडेशन ने यहाँ पे कुछ बड़ा मूवमेंट किया। Uniswap foundation transferred six point eight million uni यानी यूनिस्वैप crypto, जिसकी वैल्यू लगभग ट्वेंटी नाइन मिलियन डॉलर की है, to a new address and Falcon X thirty minute ago. तो बड़ा यहाँ पे मूवमेंट हुआ है। Uni foundation dump three million Uniswap thirteen million dollar के via Kraken deposit address of Wintermute yesterday.
तो watch for another sell off. तो यहाँ पे कुछ ना कुछ खिचड़ी पक रही है यूनिस्वैप को लेके, है ना। डंप किए हैं तीन मिलियन, सिक्स पॉइंट एट मिलियन यहाँ पे ट्रांसफ़र भी किए गए हैं। थोड़ा यूनिस्वैप पे नज़र रखें, ठीक है। आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। किसी भी crypto में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, क्योंकि crypto market एक रिस्की मार्केट है। यहाँ प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। तो हमेशा अपनी रिसर्च ज़रूर से ज़रूर करें। और नीचे आपको एक्स के लिंक मिल जाएंगे, टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कीजिए, कोई भी अपडेट आपसे मिस नहीं होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।